इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे how the current grows in a series circuit containing resistance and inductor connected to a battery. We will also discuss how the current decrease or decay in an L R circuit in the absence of battery. चलिए शुरू करते हैं। पहले लेते हैं growth of current in an L R circuit. तो एक सर्किट बनाते हैं जिसमें एक इंडक्टर है, एक रेजिस्टेंस है, एक रेजिस्टेंस के साथ एक इंडक्टर सीरीज में जुड़ा हुआ है। इसे हम कनेक्ट करेंगे एक बैटरी के साथ। यहाँ ये की लगा दी हमने, यहाँ बैटरी से कनेक्ट करेंगे। तो अगर ये रेजिस्टेंस आर है, ये इंडक्टर एल है, बैटरी का पोटेंशियल ई है, तो यहाँ जैसे ही हम इसे कनेक्ट करेंगे इसमें करंट इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा। इसी सर्किट को हम बना सकते हैं कि करंट को डिक्रीज करने के लिए। तो हम इस तरह बना सकते हैं कि एक की का टू पोजीशन है, ये वन पोजीशन है। जब हम की को वन पोजीशन पर रखेंगे तो there will be increase in the current. When it is connected to second position the current will decrease. तो यहाँ जो अलग अलग सर्किट एलिमेंट्स हैं इन पर हम ईएमएफ देखते हैं कितना है। तो induced EMF across inductor equal to minus L D I by D T. EMF across resistance ये हो जाएगा I R. Battery का ईएमएफ कितना है, यह है ई। तो सारे ईएमएफ हमें पता है। अब हम क्या करते हैं, किरचॉफ लॉ लगा देते हैं। तो किरचॉफ लॉ के according E minus L D I by D T equal to I R. तो यहाँ हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है current as a function of time. दो वेरिएबल है करंट और टाइम। तो यहाँ डी आई है, ये डी टी है। अब इसे इंटीग्रेट करने के लिए क्या करना होगा, वेरिएबल सेपरेबल करेंगे। एक तरफ एक से वेरिएबल रखेंगे। तो इसे क्या करते हैं यहाँ पर, तो यहाँ कर देंगे कि L D I by D T equal to E minus I R, या कह सकते हैं D I upon E minus I R equal to D T upon L. अब इसे इंटीग्रेट कर देते हैं।
इंटीग्रेट करने से क्या होगा कि d I over E minus I R का integration equal to d T over L. अब इंटीग्रेशन हम डेफिनेट भी कर सकते हैं और इंडेफिनेट भी कर सकते हैं। डेफिनेट इंटीग्रल के लिए हमें चाहिए लिमिट चाहिए, इनिशियल और फाइनल लिमिट्स कितनी है। और इंडेफिनेट इंटीग्रल करेंगे तो यहाँ इंटीग्रेट करेंगे, इसे भी इंटीग्रेट करेंगे और इसके साथ साथ इसमें इंटीग्रेशन कांस्टेंट रख देंगे। उस इंटीग्रेशन कांस्टेंट की वैल्यू निकालने के लिए हमें किसका यूज करना होगा, बाउंड्री कंडीशन को यूज करेंगे। तो यहाँ इंटीग्रेशन लॉग के जैसा है, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा log E minus I R upon minus R. तो माइनस आर अपॉन में है तो यहाँ ऐसे भी लिख सकते हैं इसे minus one upon R equal to कितना हो जाएगा T upon L plus constant of integration. अब देखिए यहाँ जो हमारी वैल्यू है कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन की निकलेगी बाउंड्री कंडीशन की। हमें इनिशियली पता है जब हमने की को वन पे किया था तब उस समय करंट नहीं था, करंट वहाँ से इंक्रीज होना स्टार्ट हुआ था। तो हम कह सकते हैं at T equal to zero there is no current in the circuit, I equal to I zero. तो यहाँ कह सकते हैं minus one upon R log E equal to zero plus C. तो इससे क्या जाता है, तो इससे आ जाता है कि सी इक्वल टू कितना है, minus one upon R log E है। इसे इसमें रख देंगे तो ये हो जाएगा minus one upon R log E minus I R equal to T upon L minus one upon R log E. इन्हें एक तरफ ले लेते हैं तो ये हो जाता है minus one upon R log E minus I R minus log E equal to T upon L. अब देखिए यहाँ ये log A minus log B है, that will be equal to log A upon B. तो ये हो जाता है log E minus I R upon E equal to जो माइनस are था इसे इस तरफ ले जाएंगे तो ये हो जाएगा minus R T over L. आगे देखते हैं तो ये हो जाता है लॉग क्या था हमारा, log E minus I R upon E equal to minus R T over L. अब ये लॉग है एक्चुअली ये वन अपॉन एक्स का टाइप का इंटीग्रेशन है, तो इस इसका मतलब है लॉग नेचुरल बेस में है, मतलब इसका बेस ई है। तो अगर यहाँ से लॉग को हम हटाते हैं तो हमें इस तरफ एक्सपोनेंशियल लेना होगा, या कह सकते हैं E minus I R upon E will be equal to E raise power minus R T over L. इसे मैं कह सकता हूँ one minus I R upon E equal to E raise power minus R T over L, या कह सकता हूँ I R upon E equal to one minus E raise power minus R T over L, या I equal to E upon R one minus E raise power minus R T over L. अब यहाँ देखिए जब टी इक्वल टू जीरो होगा तो T raise power zero is one, one minus one is zero, तो आई विल बी जीरो। ये पहली कंडीशन थी जिसे हमने पहले अप्लाई करने के बाद ही वो कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन निकाला था। लेकिन यहाँ पर अगर देखें जैसे टी को इंक्रीज करेंगे दिस टर्म विल डिक्रीज, तो ये क्या होगा, जैसे जैसे टी इनफाइनाइट की तरफ बढ़ेगा this term will decrease to zero. तो जब ये टर्म जीरो हो जाएगा तो आई विल बी मैक्सिमम, और आई की वो मैक्सिमम कितनी वैल्यू हो जाएगी, that will be equal to I zero. तो ये मैक्सिमम वैल्यू होगी, या कह सकता हूँ ये करंट की मैक्सिमम वैल्यू होगी। तो मैक्सिमम वैल्यू आई जीरो का मतलब कह सकता हूँ ई अपॉन आर हुई। यहाँ इसे रख देंगे तो इक्वेशन बन जाती है I equal to I zero one minus e raise power minus R T over L. अब देखिए ये जो इक्वेशन है I is a function of time, ये स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन नहीं है। अगर ये इक्वेशन स्ट्रेट लाइन की होती तो हम कह सकते थे कि करंट लीनियरली इंक्रीज कर रहा है और हर समय करंट के इंक्रीज होने का रेट सेम है, बट ये ऐसा नहीं है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ देखते हैं निकाल कर कब रेट ज़्यादा है कब रेट कम है, या रेट ऑफ इंक्रीज किस फैक्टर पर डिपेंड करता है। तो रेट ऑफ इंक्रीज निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें इसका डिफ्रेंशिएशन करना होगा। D I over D T equal to I zero zero minus minus R upon L e raise power minus R T over L. ये हो गया R upon L I zero e raise power minus R T over L. अब देखिए यहाँ इस से निकाल सकते हैं आप कि e raise power minus R T over L कितना है, तो इससे आ जाएगा आपका e raise power minus minus R T over L कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा I zero minus I upon I zero. यहाँ ऊपर से निकाल देंगे इससे, इस इक्वेशन से निकाल कर और यहाँ पुट कर देंगे। तो D I over D T कितना आया, ये आ जाता है R upon L I zero I zero minus I upon I zero. यहाँ से आई ये कैंसिल हो जाएगा और इसे मैं लिख सकता हूँ I zero minus I upon L upon R. अब देखिए ये मैक्सिमम करंट है, ये करंट का वेरिएबल है, इसका मतलब D I over D T proportional है one upon L upon R, या कह सकते हैं inversely proportional to L upon R. और एल अपॉन आर की जो डायमेंशन है वो टाइम की डायमेंशन है। तो ये जो कांस्टेंट है एल इंडक्टर का इंडक्टेंस है, आर उस रजिस्टर का रेजिस्टेंस है, क्योंकि उस सर्किट के लिए कांस्टेंट है तो ये कांस्टेंट ऐसा है जिसकी डायमेंशन टाइम की है, इसलिए इसका नाम कह रहते हैं ये क्या है, time constant. तो time constant tau equal to कितना हुआ, एल अपॉन आर. तो जो rate of growth of current है that depends on the time constant और that depends on L upon R. अगर एल अपॉन आर की वैल्यू ज़्यादा है तो रेट कम है, अगर एल अपॉन आर की वैल्यू कम है तो रेट ज़्यादा है। अब देखते हैं at this time what is the value of current.
At t equal to tau equal to L upon R, what is the value of current? तो ये हो जाएगा I equal to I zero one minus e raise power minus R T over L equal to I zero one minus e raise power minus R upon L equal into L upon R. इससे कैंसिल हो जाता है, तो ये हो जाता है I zero one minus e raise power minus one, यह हो जाता है I zero one minus one upon E, तो हो जाएगा I zero E minus one upon E, तो हो जाएगा I zero two point seven one eight upon one point seven one eight equal to zero point six three two I zero. तो यहाँ देखिए, इसका मतलब है the time constant is the time at which the current rises two point six three two of its maximum value, और you can say sixty three point two percent of its maximum value. तो यहाँ कह सकते हैं time constant क्या हुआ, time constant is the time at which the current rises to 63.2% of its maximum या फाइनल वैल्यू। अब हम क्या करते हैं, एक ग्राफ में बना के देखते हैं कि अगर इस तरफ हमारा टाइम है और इस तरफ ये क्या है, ये करंट है, और यहाँ हम बनाए थे कि आई ज़ीरो है, तो करंट की ये मैक्सिमम वैल्यू हुई। तो अगर यहाँ से एक्सपोनेंशियल बढ़ाते हैं तो ये करंट इस तरीके से बढ़ेगा कुछ। अब आई ज़ीरो यहाँ पर है, यहाँ हमने कहा कि ये सिक्सटी थ्री या zero point six three two I zero है, तो इसके करस्पॉन्डिंग जो टाइम होगा उसे हम कहेंगे time constant. अब एक ग्राफ और बनाते हैं जिसमें time constant इससे ज़्यादा होगा, तो जब time constant ज़्यादा होगा तो rate of increase of current कम होगा। तो time constant मान लीजिए यहाँ पर है दूसरा कोई time constant tau dash, इसका मतलब यहाँ इतना बढ़ने में यहाँ इतना समय लगेगा, तो ये ग्राफ को यहाँ से जाना पड़ेगा। या ऐसे कर सकते हैं, तीसरा ग्राफ बना सकते हैं जिसमें time constant कम है, टॉ डबल डैश की time constant कम है, तो ग्राफ को कहाँ से, यहाँ से जाएगा, तो यहाँ से ये, तो डिफरेंट डिफरेंट time constant होने से जो रेट ऑफ ग्रोथ है वो डिफरेंट है। time constant की वैल्यू ज़्यादा होगी तो रेट ऑफ ग्रोथ कम होगा, और time constant की वैल्यू कम होगी तो रेट ऑफ ग्रोथ ज़्यादा होगा। अब देखिए, ये देखते हैं कि इसमें डिके कैसा है। ग्रोथ की जगह क्या कर देंगे, decay of current. इसका मतलब जब यहाँ करंट की वैल्यू अपनी मैक्सिमम वैल्यू पर पहुँच गई तब हमने इसे की को यहाँ से हटाया और इसे यहाँ कनेक्ट कर दिया, तो यहाँ बैटरी यहाँ इससे डिस्कनेक्ट हो गई, बट इसमें एक पहले से ही करंट था। तो इसे हम देखते हैं कि उसके लिए क्या इक्वेशन बनेगी।
अब हमारे पास सर्किट रह गया इतना कि हमारे पास एक रेजिस्टेंस है, हमारे पास एक इंडक्टर है और की से कनेक्टेड है। नीचे जो बैटरी वाला सर्किट था वो यहाँ डिस्कनेक्ट हो गया है। तो अब देखिए यहाँ रजिस्टर है, ये इंडक्टर है, बट शर्त क्या है कि at T equal to zero I equal to I zero, मतलब इसमें जब हमने यहाँ इस तरफ कनेक्ट किया था उससे पहले इसमें करंट I zero flow हो रही थी, तो जैसे ही हमने कनेक्ट किया तो इनिशियल करंट की वैल्यू आई ज़ीरो है। तो इसमें फिर से किरचॉफ लॉ लगाएंगे। किरचॉफ लॉ कितना हो जाता है, minus L D I by D T equal to I R. Variable को सेपरेट करेंगे, D I over I equal to minus R upon L D T. इसे इंटीग्रेट कर लेते हैं तो D I over I equal to minus R upon L D T integration. अगर डेफिनेट इंटीग्रल करेंगे तो हमें लिमिट चाहिए, बट हम यहाँ इंडेफिनिट इंटीग्रल करेंगे। Log I equal to minus R T over L plus C, C constant पहले लिया था, यहाँ सी डैश कह सकते हैं। हमें इनिशियल कंडीशन पता है कि at t equal to zero I equal to I zero, log I zero equal to zero plus C dash, तो सी डैश की वैल्यू हो जाती है लॉग आई ज़ीरो। तो यहाँ इसमें पुट करेंगे तो हो जाएगा log I equal to minus R T over L plus log I zero, तो हो जाएगा log I minus log I zero equal to minus R T over L. तो यहाँ log A minus log B equal to कितना हो जाएगा, लॉग ए अपॉन बी, तो ये हो जाता है log I upon I zero equal to minus R T over L. तो ये वैल्यू हो जाती है I upon I zero equal to e raise power minus R T over L, तो I equal to I zero e raise power minus R T over L. तो ये करंट के डिके या डिक्रीज होने की इक्वेशन है। अब यहाँ पर देखते हैं करंट किस रेट में डिक्रीज हो रहा है। तो करंट के रेट ऑफ डिक्रीज निकालने के लिए क्या करना होगा, D I over D T करेंगे। तो ये हो जाएगा कितना, I zero minus R upon L e raise power minus R T over L. अब e raise power minus R T over L की वैल्यू यहाँ से रखेंगे, ये है कितनी, आई अपॉन आई जीरो। तो ये हो जाएगी I zero minus R upon L into I upon I zero. तो ये कितनी होगी, यहाँ से कट हुआ तो ये हुआ minus I upon L upon R. अब यहाँ फिर से देखिए कि जो D I upon D T है ये एक्चुअली इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है किसके, one upon L upon R के, और ये डायमेंशन है टाइम की, तो इस कांस्टेंट का नाम time constant है और ये वही है जो पहले था। तो ये टॉ वही है जो पहले था, tau equal to L upon R, ये time constant है।
और आई इक्वेशन थी आई ज़ीरो ई की power minus R T over L. तो इसका मतलब at T equal to tau I कितना हो जाएगा, I will be equal to I zero e raise power minus R upon L into L upon R. ये हो जाएगा I equal to I zero e raise power minus one I zero upon E equal to I zero upon two point seven one eight equal to zero point three six eight I zero. तो इसे डिफाइन कर सकते हैं, time constant is the value of time at which the current decreases to point three six eight of its maximum value. तो इसमें क्या है, current decreases to zero point three six eight of its maximum value. Maximum value is also the initial value. अगर हम ग्राफ बनाना चाहें तो ग्राफ इस तरीके से बनेगा, ये टाइम है और इधर क्या होगा, ये करंट है, ये इनिशियल वैल्यू या मैक्सिमम वैल्यू आई ज़ीरो, तो यहाँ से अगर एक्सपोनेंशियली डिक्रीज होगा तो इस तरीके से ग्राफ जाएगा। अगर मैं कहूँ यहाँ पॉइंट थ्री सिक्स एट है, पॉइंट थ्री सिक्स एट या थर्टी सिक्स पॉइंट एट परसेंट, तो ये इस तरीके से यहाँ इसकी कह देंगे ये टॉ है। अगर टॉ ज़्यादा होगा, यहाँ हम टॉ मान लें, तो इसका मतलब ग्राफ को इस पॉइंट से जाना होगा, तो इसे हमें ऐसे बनाना होगा। और अगर मैं कहूँ कि टॉ की वैल्यू कम है, टॉ इतना ही है, यहाँ से टॉ है, इसका मतलब ग्राफ को ऐसे कहीं जाना होगा। तो डिपेंड करेगा, टॉ की वैल्यू कम है तो रेट ऑफ डिक्रीज ज़्यादा होगा, टॉ की वैल्यू ज़्यादा है तो रेट ऑफ डिक्रीज कम होगा। तो इस तरीके से हमने ग्रोथ और डीके दोनों की इक्वेशन को ड्राइव किया और दोनों केस में time constant को डिफाइन किया, that is L upon R, और देखा कि at a time constant current की वैल्यू अपने मैक्सिमम वैल्यू की कितनी हो जाती है। Thank you.